Hello students, this is doctor Himanshu Ojha, आपका अपना College Kaka. देखिए, आपने नीट का फॉर्म भरा और बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं क्योंकि पहली बार नीट का फॉर्म भर रहे हैं, मिस्टेक्स हो जाती हैं, गलतियां हो जाती हैं थोड़ी बहुत। हालांकि हमने बहुत अच्छे से आपको समझाया था कि गलतियां नहीं करनी है, आराम से देख के करना है, पूरा वीडियो बनाया था, स्टिल इस तरह की चीज़ें आई हैं। और हमने पहले भी एक वीडियो बनाया Correction Window को लेकर के, उसके बाद से बहुत से बच्चों ने पूछा कि Correction Window कब ओपन हो रही है। तो देखिए, आज सारी चीज़ों को समझिएगा, फिर से बताने वाले हैं इस वीडियो में कि क्या-क्या ओपन हो सकता है एज पर लास्ट ईयर। तो समझिए पूरे वीडियो को। इन केस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसलिए करिए क्योंकि जेन्युइन कंटेंट आपको लास्ट राउंड तक, काउंसलिंग तक मिलेगा। और पेड काउंसलिंग चाहिए, हमसे ही काउंसलिंग चाहिए, लास्ट राउंड तक चाहिए, अभी से लेकर चाहिए, नंबर नजर आता है आपको नीचे seven two three triple zero five triple three, इस पे व्हाट्सएप करना है, कॉलिंग नहीं, व्हाट्सएप करिए, इतना सा लिखिए नीट यूजी काउंसलिंग, आगे हम सारी डिटेल आपको भेज देंगे। अब देखिए, स्टार्ट बात यहां से होती है कि कई लोगों ने कहा कि NEET 2023 में इस बार Correction Window open नहीं होगी। बहुत सारे लोगों ने ये बोला, हमने इस पे वीडियो भी बनाया था, फिर से मैं वहीं से स्टार्ट कर रहा हूं। ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन की बात है नीट 23 की, इसमें क्लियर कट यहां लिखा है करेक्शन इन पर्टिकुलर्स, आप चेक कर लीजिए, और लिखा है to be intimated later on the website, आगे बताया जाएगा। अब वो डेट क्या होने वाली है, तो देखिए इंफॉर्मेशन बुलेटिन अभी नहीं दिखा रहा था इसे। 6 तारीख आज लास्ट डेट है नीट फॉर्म को भरने की। इन केस एक्सटेंड होती है तो नोटिस आ जाएगा, नहीं हुई तो ये मान के चलिए चाहे एक्सटेंड हो ना हो, सबसे इंपॉर्टेंट जो डेट्स हैं जब Correction Window आपकी ओपन होने की चांसेस हैं वो हैं 10 से 15 अप्रैल, 10 टू 15 अप्रैल के बीच में Correction Window open होने की पूरी पूरी चांसेस हैं। आपको क्या करना है उसको समझ लीजिए, आपको वेट नहीं करना है कि कोई वीडियो बनाए हमारे लिए, हमको यहां से इंफॉर्मेशन पता चले वहां से चले। आप सिंपली दिन में एक बार एनटीए नीट की जो वेबसाइट है, केवल एनटीए की नहीं, जो एनटीए नीट की वेबसाइट है जहां आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा था उसे चेक करेंगे और वहां क्या मिलेगा आपको वो बता देता हूं मैं। जैसे ही आप जाएंगे, जैसे ही Correction Window के लिए नोटिफिकेशन आया, यहां लिखा हुआ आ जाएगा करेक्शन फॉर नीट यूजी, जैसा ये 22 में आया था ऐसा ही 23 में ये स्टार्ट हो जाएगा। इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि हाँ करेक्शन आ गया, उस पर जाएंगे, Correction Window के लिए फिर से लॉगिन करेंगे अपना जो भी आपका आपने एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डाल के लॉगिन करते हैं वही तरीके से, और आप जाकर के करेक्ट करेंगे। अब करेक्शन क्या-क्या हो सकते हैं, तो पहले तो बात करते हैं लास्ट ईयर की, और उसमें इस बार क्या ऐड हो सकता है उसकी भी।
तो देखिए Correction Window का इस तरह का एक नोटिस आएगा, एक नोटिस भी आएगा, तो आपको जो नोटिस नजर आते हैं नीचे इंफॉर्मेशन नजर आती है एनटीए नीट की वेबसाइट पे, वहाँ ऐसा नोटिस आएगा। ये 22 का है, ये 22 का नोटिस है, ठीक है। इसको हमने इन्वर्ट कर दिया ब्लैक में, जिससे आपको अच्छे से दिख जाए। यहाँ पे आपको थोड़ा ब्लर दिख रहा था इसलिए। तो इस तरह से पिछली बार भी ओपन हुई थी केवल 4 दिन के लिए, तो मान के चलिए 3 से 4 दिन के लिए ओपन होगी Correction Window, ज्यादा दिन नहीं मिलेंगे। और 10 से 15 के बीच में ये सबसे हाई चांसेस हैं ओपन होने की, क्योंकि उसके बाद एडमिट कार्ड भी रिलीज करना है, 7 मई को नीट भी है। तो ये डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं आपको अभी से ही डेली। आज नीट का लास्ट डेट निकल जाता है, कल से एक बार एनटीए नीट की वेबसाइट को विजिट कर लेना है, इंफॉर्मेशन बुलेटिन जाने की जरूरत नहीं है, केवल नीचे ही जहाँ पर आपको नोटिफिकेशंस मिलते हैं वहीं पर लिखा हुआ आ जाएगा, ऊपर बीच में आ जाएगा कि ये आ गया, और इस तरह का नोटिस होगा। इस नोटिस पे ऐसे लिखा रहता है 2023 रहेगा और स्टार्ट हो गया है, ये सब चीजें रहेंगी। अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर एक फीस भी लिखी होगी। नॉर्मली करेक्शन करने की फीस नहीं होती है, केवल एक केस में अगर आपने पहले कैटेगरी भर दी थी S C, S T, OBC, EWS कुछ भी, और आप अब जनरल में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो आपको पता है जनरल की फीस 1700 है जो एप्लीकेशन फीस है, बाकी की कम है। अगर आपने पहले कम वाली भरी थी तो अब आप रिमेनिंग अमाउंट पे करेंगे, ये होता है एक्चुअली फी। इसके अलावा अगर आपने कोई कैटेगरी चेंज नहीं की, कुछ भी नहीं किया, इस केस में इसके अलावा आपको कोई फी देने की जरूरत नहीं है, आप कोई भी करेक्शन कर सकते हैं फ्री में, फी नहीं देनी है। देखिए इस तरह का नोटिफिकेशन में ही लिखा हुआ है क्या-क्या चीज आप चेंज कर सकते थे। तो लास्ट ईयर जो है पहले उसको देख लेते हैं। आप चेंज कर सकते थे कैंडिडेट से रिलेटेड चीजें, जैसे कि आप इसमें लिखा है mobile number, email address, permanent address, correspondence address और नेशनैलिटी, इन्हें छोड़कर बाकी चीजों में चेंजेस थे, इनको तो बिल्कुल नहीं कर सकते, ये लिखा हुआ है, ठीक है, इसमें तो कर ही नहीं सकते थे, ठीक है, एक्सेप्ट लिखा है। अब देखिए क्या-क्या चेंज कर सकते थे आप। All the 3 fields verified, candidate name, date of birth and gender. अगर आधार वेरीफाइड है, अगर आधार वेरीफाइड है, आपको अलग-अलग लिखा हुआ आ रहा होगा आपके जो कंफर्मेशन पेज है उस पर, या तो लिखा है आधार वेरीफाइड या नॉट वेरीफाइड। अगर वेरीफाइड है तो क्या-क्या करने को दिया गया था, कहा गया था कि अगर वेरीफाइड हो जाता है तो उस केस में नेम यानी कैंडिडेट का नेम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर ये चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है। ऑल टू फील्ड्स यानी candidate name, date of birth and gender, correction in the is not verified field be allowed, ठीक है। कोई भी चीज अगर आपकी आधार में वेरीफाई नहीं हुई, कोई भी चीज जो वेरीफाई नहीं हुई वो आपको बस उसे आप करेक्ट कर सकते हैं। जैसे लिखा है कि candidate name, date of birth या जेंडर में से कोई भी चीज अगर नॉट वेरीफाइड रह गई है तो उसे आप करेक्ट कर सकते हैं ये, ठीक है। फादर्स एंड मदर्स नेम, ठीक है, ये आप चेंज कर सकते हैं। कैंडिडेट्स कैन चेंज आइदर, लेकिन इस पिछली बार क्या कंडीशन दे दी थी, या तो फादर या मदर, एक का नाम चेंज होगा, दोनों नहीं होगा, ये कह दिया गया था, ठीक है। ऐसे ही आ, इसके अलावा अगर कोई बच्चे ने फादर मदर का नाम भी गलत कर रखा है, कोई एक नाम, और सिग्नेचर या फोटोग्राफ में भी गलती है, तो दोनों को सही नहीं कर सकता था। या तो एक काम करिए, आप नाम चेंज कर लीजिए फादर या मदर में से किसी एक का, या आप साइन या फोटो में से कोई एक चीज अपलोड कर दीजिए। अब ये देखिए, मैं मेरी तरफ से नहीं बोल रहा हूं, बच्चे कहेंगे बाद में सर ये क्या हुआ, ये हमारे लिए नहीं है, ये इन्होंने कहा है, एनटीए ने कहा है, लास्ट ईयर कहा है। इस बार देखते हैं कुछ चेंजेस हो, आपके फेवर में हो, बहुत अच्छी बात होगी, हम तो चाहते हैं यही चीज, ठीक है। अब इसी तरह से category candidate can change, last year कहा गया था कि कैटेगरी जो है वो चेंज कर सकते हैं या फिर वो अपना category certificate अपलोड कर सकते हैं, दोनों में से कोई एक चीज, दोनों नहीं, ठीक है। फिर से इधर भी एक चीज कर दी, या तो आप कैटेगरी चेंज कर दो, या पहले आपने category certificate नहीं डाला था, सेल्फ डिक्लेरेशन नहीं डाला था, अब आप वो डाल दो, दोनों में से कोई एक चीज कर सकते हो, लेकिन दोनों नहीं, ऐसा लास्ट ईयर कहा गया था। अब इसके बाद बात करते हैं क्या, सब कैटेगरी यानी पीडब्ल्यूडी, वो भी यही था कि या तो कैटेगरी चेंज कर लो या आप सर्टिफिकेट डाल दो, दोनों में से एक चीज कर सकते हो। अब वो बच्चे जिनका आधार वेरीफाइड नहीं हुआ है, ऐसे बच्चे जिनका आधार वेरीफाइड नहीं हुआ है, for Aadhaar not verified candidates, उनके लिए क्या है भाई, अगेन फादर या मदर कोई एक नाम चेंज हो सकता है, फिर से फोटोग्राफ या दो में से कोई एक चीज आप चेंज कर सकते हो साइन में से, वही चीज यहां पर भी दे रखी थी, ठीक है। फिर इसके बाद में कैटेगरी वही, पीडब्ल्यूडी वही, चेंजेस बस इतना था कि यहां पे लिखा है in case candidate is changing any of these three fields, तीनों फील्ड्स आप चेंज कर सकते हो, कैंडिडेट नेम भी, वहां पहले केवल फादर या मदर नेम में से एक चीज थी, लेकिन वेरीफाइड नहीं हुआ है। ऐसे बच्चे जिनका आधार वेरीफाई नहीं हुआ, उसका बहुत बड़ा रीजन होता है कि उनके नाम में कुछ गलती है, स्पेलिंग या कुछ भी, तो वो अब यहां पर अपना नेम, कैंडिडेट नेम भी चेंज कर सकते हैं। ऐसे स्टूडेंट जिनका आधार वेरीफाइड नहीं था, जिनका वेरीफाइड है वो फादर या मदर में से किसी एक के नेम में चेंज कर सकते हैं। तो ये चीजें लास्ट ईयर कही गई थी कि क्या-क्या चेंज कर सकते हैं आप, और डेट ऑफ बर्थ और जेंडर भी चेंज करने के लिए कहा गया था ऐसे बच्चों का जिन्होंने, जिनका आधार कार्ड वेरीफाइड नहीं हुआ है, जिनका हुआ है उनको नहीं दिया था, जिनका नहीं हुआ है उनको डेट ऑफ बर्थ और जेंडर भी चेंज करने का मौका दिया गया था। तो ये चांसेस है। इसके अलावा इस बार क्योंकि आपको पता है कि प्रूफ भी मांगा गया है एड्रेस का, Permanent address and correspondence address या टेम्परेरी जो अभी जहां आप रह रहे हैं प्रेजेंट एड्रेस, इनका इस बार प्रूफ मांगा गया है। और कई बच्चों को दिक्कतें आई थी उस प्रूफ के सर्टिफिकेट में, या आप प्रूफ के लिए कौन सा लगाएं वहां पे, ये चीजों को बच्चों को दिक्कत आई थी। तो हो सकता है इस बार वो भी एक एडिशनली आपको बेनिफिट दे दिया जाए। अब आपको क्या करना है, सिंपली आप समझ चुके हैं, आपको डेली चेक करनी है एनटीए की वेबसाइट, उस पर जाकर, एनटीए नॉर्मल नहीं, एनटीए नीट की वेबसाइट, उस पर इंफॉर्मेशन आपको मिलेंगी। जैसे ही मिलता है, नोटिस मिलता है, उस नोटिस को पढ़ेंगे और आप चेंज करेंगे अपने। और ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा, तीन से चार दिन ही मिलने वाले हैं, और दस से पंद्रह तारीख वो मेजर डेट्स हैं जिनके बीच में ये Correction Window open हो सकती है। तो बी प्रिपेयर, अगर आपने गलती कर दी है तो ये एक लास्ट मौका रहेगा, बी प्रिपेयर्ड। इसके अलावा कई बच्चे कहते हैं सर हमने गलती से ड्रेस वाला पॉइंट था उसको यस कर दिया, हमने गलती से पिताजी की जो क्वालिफिकेशन है वो गलत लिख दी, हमने सैलरी गलत लिख दी। ये कोई बहुत मेजर इश्यूज नहीं है, मैं आपको बता देता हूं, ये कोई मेजर इश्यूज नहीं है। हालांकि मेजर इशू क्या है, बच्चे को चाहिए था हिंदी मीडियम में पेपर, उसने इंग्लिश भर दिया, ये मेजर इशू है और ये चेंज भी नहीं करने दिया गया था लास्ट ईयर। लेट्स सी इस बार क्या रहता है एनटीए का, क्या वो चेंज करने देते हैं, बट लास्ट ईयर नहीं करने दिया गया था। तो जो मेजर इश्यूज हैं उनकी हम बात करेंगे, जो मेजर इश्यूज नहीं है, सैलरी, क्वालिफिकेशन, ऑक्यूपेशन, ऐसी कोई चीज में आपने कोई गलती कर दी, डरिए मत आप, टेंशन मत लीजिए, सब ठीक रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट नहीं हो रहा है, आप नीट का एग्जाम भी देंगे, काउंसलिंग भी करवाएंगे, एडमिशन भी लेंगे, हम बैठे हैं ना उसके लिए, आप टेंशन फ्री रहें। इवन दो कोई ऐसी चीज जो मेजर रह गई और गलती कर दी आपने, मैं अदर देन सेंटर की बात कर रहा हूं, अदर देन जैसे कई बार बच्चे कह रहे हैं एनटीए सेंटर चेंज, अगर नहीं होगा तो नहीं कर सकते, मीडियम ऑफ लैंग्वेज या जो आपका पेपर है नहीं कर सकते, तो वहां नहीं कह रहा हूं मैं। इसके अलावा जो चीजें है यहां पर मेजर है अगर और आपने गलती कर भी दी है, ठीक है, आगे उसका भी सोल्यूशन होता है, आप कोर्ट से एफिडेविट बनवा सकते हैं कि ये हमारा एक्चुअल है और यहां हमने ये कर दिया था, दिक्कत नहीं आती है, डोंट वरी। काउंसलिंग के लिए हम बैठे हैं आप लोगों के साथ, हमेशा कहते हैं टेंशन फ्री रहें आप, और कोई भी किसी भी तरह का आपको हमारे साथ जुड़ना है लास्ट राउंड तक, पेड काउंसलिंग करवानी है, व्हाट्सएप नंबर नीचे दिखे हैं, उस पर केवल व्हाट्सएप करिए, लिख दीजिए नीट यूजी काउंसलिंग। चैनल को फिर से कह रहा हूं सब्सक्राइब इसलिए करना है क्योंकि लोग आजकल कुछ भी आके यूट्यूब पे बोल के जा रहे हैं, इवन हमें भी कॉपी कर रहे हैं तो वो भी पूरा नहीं कर पा रहे, उसमें भी कई इंफॉर्मेशन गलत दे रहे हैं। ऐसे में गलत इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचे, चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, ऑथेंटिक चीजें लास्ट राउंड तक आपके पास रहेंगी। All the best.